अस्सलाम वालेकुम, welcome to Microsoft Excel tutorial. इससे पिछली वीडियो में हमने देखा कि हम कोई भी शीट बनाते हैं तो उसको हम कैसे सेव कर सकते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम कोई भी शीट किस तरह Insert कर सकते हैं और एक शीट की हम किस तरह कॉपी बना सकते हैं। ये एक मेरे पास शीट ओपन है और अगर मैं चाहता हूँ कि इसमें और भी शीट्स ऐड हो जाएं तो इसका एक सिंपल मेथड ये है कि ये इस प्लस वाले निशान पे आएँ और इस पर क्लिक करें तो ये शीट ऐड हो गई, शीट टू, शीट थ्री, शीट फोर। अब मैं इनको डिलीट करता हूँ। अब अगर मैं चाहता हूँ कि ये जो हमारे पास शीट ओपन है इसकी मेरे पास कॉपी आ जाए तो आप सिंपल शीट वन पे आके राइट क्लिक करें और यहाँ से मूव आर कॉपी, तो क्रिएट और कॉपी पे, और ये आपसे पूछ रहा है कि बिफोर शीट फाइव यानी शीट फाइव से पहले आए या शीट वन से पहले आए या मूव टू एंड यानी लास्ट पे आए। तो मैं इसको यहाँ पे मूव टू एंड कर रहा हूँ और ओके। तो ये आप देखें मेरे पास शीट वन टू के नेम से इसकी डुप्लीकेट आ गई। आप इसको यहाँ से रीनेम भी कर सकते हैं। ये रीनेम मैं इधर लिख देता हूँ माय बुक। आप इसका यहाँ से टैब कलर से कलर भी चेंज कर सकते हैं। ये बहुत यूज़फुल होता है जब हमारे पास बहुत सा अकाउंट्स वगैरह का डाटा हो तो उसमें ये यूज़फुल होता है। तो इस तरह हमने देखा कि हम किस तरह कोई भी शीट Insert कर सकते हैं और अगर हमने कोई शीट बनाई हो और हम उसकी कॉपी बनाना चाहते हो तो वो हम किस तरह बनाएंगे। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।